वेलकम, इट्स मी, श्रवण कुमार आचारे अमिले आज़े बंदा वयो गाड़ी Macroeconomics को लागी numerical part अंतरगा तीनोट एपिसोड एड़ी सब्सक्राइब गोशूं योच है एपिसोड फो हूँ एपिसोड फो हूँ एपिसोड फो हूँ nominal GDP रहा, real GDP को योटा data चा योट डेटा को बेसिसमर हूँ रहा है अमिले GDP deflator पर निकालूँ छे उटा और तेस बाची फेरी rate of inflation पर निकालूँ छे येथी काम, येज़े बिशोड आमिले सक्षों ला, अब चाहिं अब यानीर, आमिले थापान, थापान पर निकाल एंडर येवटा माँ तेवा, GDP deflator को फोर्मुला थापान पर निकाल बागी को बाईयाल छे आननंद ले करो सोलूसन बनननो सीधे ये टेवाल माँ गर्धिये पनी हूँँँछा एक इगी बोटाक टेबल मां गर्दान जाओ लाग चावाने यह सरी नहीं कॉपी मां लाएं यह सरी नहीं गर्दापनी मुझे वी याँ बनने ट फास्ट वी याँ GDP डिफिलेटर को फार्मुला लेखने GDP डिफिलेटर को GDP डिफिलेटर को फार्मुला आवा nominal अपन real nominal GDP GDP अपन real GDP इन्टिु 100 याँ जँ जाँ अब आम ये ते ये और 10, 11 को लागी 11, 12, 13, 14 चार उटा GDP डिफिलेटर चाए को छा चार उटा GDP डिफिलेटर चाए अब जटी डिफिलेटर अरे को लागी निकालो अरे को लागी GDP डिफिलेटर निकालो अब येट फर्स्टाम लेट GDP defilator 1011 को लागे निगालों एधा जस्त मानाव ना For 2010-11 GDP defilator is equal to 1011 को nominal 2000 छा Real 1800 छा इन्टो 100 is equal to कोती होंचे अब एर नेव 2000 divided by 1800 2000 divided by 1800 गर्दा हीरी कोती बाए इन्टो 100 गर्दा हीरी 111.11 बाए 111.11 बाए 111.11 यो चैंग GDP defilator फर्स्ट कोब Similarly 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 For 11.12 2012-13 and 2013-14 GDP defilator कोती कोती होने बाए बाए वांदा खेरी कर्मास अगे 211 को लागी अब 11.12 को लागी 22.00 divided by 1900 22.00 divided by 1900 into 100 बारबर कोती होन जा वांदा यो गर्ने 22.00 divided by 1900 into 100 115.78 115.78 वाज इन्न 4 11.12 एंड और 12, 13, 13, 14 सभाई को गवर नेगे यह सेर नहीं और यह सेर नहीं यह चाहिए 11, 12 को लागी बाओ 12, 13 को लागी यह रहा हूं ना यानिता 12, 13 को लागी 12, 13 को लागी 25, 00, divided by 2,000 25, 00, divided by 2,000 into 100 बहने को 125 आया बहने को 125 आया और 13, 14 को लागी फेरी को थीता 3000, divided by 21, 00 3000, divided by 21, 00 into 100 बहने को लागी 142,86 ला यह से तो बाओ यह चाहिए GDP डिफिलेटर आया हूं यह यह सेर नहीं सबाई को लागी गवर नहीं यह गवर ना तो यह सेरी गवर देंगे 11, 12 को लागी यह ती 12, 13 को लागी यह ती 13, 14 को लागी यह जीडिपी डिफिलेटर को यह फॉर्मला मा राहरे क्याल्कुलेशन गरेको तो भूजन छोई यह सेरी आमिले यह उटा, दुईटा, तिन्टा, चार उटा यह चार उटा पिरेट को जीडिपी डिफिलेटर निकाले अब जीडिपी डिफिलेटर निकाले मात्रे भूजन फेरी आमिले चाहिए रेट अफ इन्फ्लेशन अब क्या चाहिए तो रेट अफ इन्फ्लेशन चाहिए अब inflation rate को लागी फेरी आपना चुट्टी फॉर्मुला आशा अब rate of inflation for T period चाहिए rate of inflation rate of inflation को फॉर्मुला कियों चाहिए rate of inflation को लागी दोस्तो GDP deflator लाए GD बनो आए GDP यो deflator को D आए GDP deflator for T minus GDP deflator for T minus 1 period के अपन GDP deflator for T minus 1 period को इन्टू 100 फॉर्मुला इन्फलेशन रेट rate of inflation फॉर्मुला को जीट है फॉर्मुला को निकालना मिल दाए गिनावने येसको लागी ये जाते GDP deflator आए आपको लागी लो GDP deflator चाहिए अब के गारने आए rate of inflation निकालना मिल दाए अब के गारने आए 10-11 मिल दाए नाए 2011-12 को लागी गर दाखेरी GDP deflator for T minus अब के एसको फॉर्मुला को असो ने जीट? यो 11-12 म माने को यो अब अवादिको GDP deflator निकाल दाए जो हमाने यो बार्षा को GDP defilator माइनस अगी लो यो बार्षा को GDP defilator अपन यो बार्षा को GDP defilator के अब यह अब यह लाई यह अलाई एंद्रे ठुबलो ही गाराया लेखां GDP defilator for 2011-12 minus GDP defilator for 2010-11 अपन 10-11 for 2010-11 into 100 गार्ने अब 11-12 को GDP defilator 115.78 हो यो फई 115.78 हो देखिए को छहीना जस्तों लाए भई न 115.78 एती हो अगाड़ी को 111.11 अब यो ब्यालू रहा है 115.78 माइनस 111.11 divided by 111.11 into 100 गार्ने अब यो गार्टा केरी को यहां से calculated दबावने अब जस्तों 115.78 माइनस 111.11 divided by 111.11 into 100 गार्टा केरी 4.20i यह थी चाहिए rate of inflation रही चाहिए 11-12 को लागी rate of inflation यह थी रही चाहिए अब similarly similarly और एक को लागी निकालने के फ़र 11-12 गार्टा को गार्ने ता 12-13 को लागी बनी गार्ने 13-14 को लागी बनी गार्ने similarly for 12-13 को लागी बनी 12-13 को लागी किये उने बायता अंदा है 125 चाह 12-13 को 11-12 को 11-15 चाह यह गार्ने बनी 125 माइनस 115.78 डिराइड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेड़ेडू 115.78 इंटु 100 बराबर कथे उन्चे गार्ने 12-13 को लागी अनि 4 और 2013-14 को लागी यह दखेरी 1314 को GDP defilator 142.86 हो माइनस अगी लो 125 हो अपन 125 इंटो 100 करने यो गर्दा कती आऊंचा अब ये रो 125 माइनस 115.78 डिए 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 115.78 इंटो 100 गर्दा केरी 7.96 आयो इंटो 142.86 माइनस 125 डिए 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 125 इंटो 100 गर्दा केरी 14.28 आयो अब ये इकुरा सब़े इंफरमेशन आयो GDP defilator for each each इट पने आयो तेस वाची आब आमरो इंफलेशन चाहे को बने इंफलेशन पने आयो अब सब़े इकुरा आयो अबाद फाइनल वान योटा टेबल कंस्ट्रॉक्ट गरने नियन्स बाने रे नियन्स बाने रे येर वा क्यालकुलेटेड टेबल बान दावने उन्छे क्यालकुलेटेड टेबल बाने येर 2010-11 2011-12 2012-13 2013-14 GDP defilator कटी कटी आगवा अगाड़ी याने 111.11 GDP defilator GDP 111.11 115.78 115.78 125 142.86 125 142.86 142.86 GDP defilator भाओ है तेस वाची रेत आफ इन्फलेशन रेत आफ इन्फलेशन मा अवे यान्द जाती जाती आयो तेती लेखों फर्स्त मा आयो 4.2 तेस वाची 7.96 आफ इन्फलेशन को निकालना मिले ना तेस वाची 4.2 7.96 एन्फलेशन 14.28 14.28 यो पर्सेंटेज मा आफ जीडीपी डीफिलेटर अवे यो भाया तेस वाची आवा यो चाहीं आरू ये अर नाई भाय येती काम गवारेवाने येती काम गवारेवाने 10 माक्स आयोगे जीडीपी डीफिलेटर वाट कोई सुना आयोगाने आव यानिर चार वटा एपिसोड मा माईले चार परकार का इसा वारू परकार का उनाँ शाक्षा सबय कुर्या आरू ये चैप्टर वाट चैप्टर वाट राख देगुछु येती बाट येवटा इसा पता आउसा डुक के यो चार पड़ा एपिसोड येवटा इसा पता आउसा तेस वाची आवा नियू चैप्टर चा नियू चैप्टर को वीडियो अरू अब कोंटिणू हालाँला सब्सक्राइब्या की दो सब्सक्राइब न गया जरीम न किसमा है नुदी तेश रचीए आमेले बी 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 एस को सब्सक्राइब बुज़नवाई ने BBS को 2nd year, 3rd year, 4th year को सब़े निमेरिकल औने Master को पने सब़े निमेरिकल को ओनलाइन क्लास अरू गर रहे रहाश में एकदम एफेक्टिव ओनलाइन, गैरेंटी ओनलाइन क्लास येदि इंट्रेस्टेड होनाँ छा, जोईन होनाँ ने कोमेंट गरना सकुनाँ चा या अमिस्ट लाइक संपर्ग गरना सकुनाँ चा अस ठैक्स वर वाचिंग, बाबाई